नमस्कार आप देख रहे हैं YAS News मुरादाबाद में आज से श्री श्याम महोत्सव का होगा भव्या आयोजन मुरादाबाद में श्री श्याम सेवा समिती द्वारा 15 अक्टूबर आज से जिगर मंच पर साय साथ बजे आयोजित होने वाले एकादश भव्य श्री श्याम आस्था महोत्सव की जानकारी देने के उपलक्षय में प्रैस वार्ता का आयोजन किया गया इसने समिती अध्यक्ष रोहित अगरवाल ने बताया कि हर वर्ष की भांती इस वर्ष भी श्री श्याम आस्था महोत्सव किया जा रहा है और कहा इस वर्ष बाबा की कृपा से समिती द्वारा एकादश भव्य श्री श्याम आस्था महोत्सव 15 अक्टूबर को सिविल सेवं श्रधापूर्वक मनाया जाएगा और इस अवसर पर जैपूर से पधारे संजय पारीक वफतेहबाद से परविंदर पलक द्वारा बाबा श्याम का गुनगान किया जाएगा इस दोरान राजकुमार शर्मा, सचेन अगरवाल, प्रियांक, अमिताब, सुरेश स्यानी, विपिन, उमेश, रिंकू, जैप्रकाश गुपता आदी समिती के लोग मौजूद रहे इस कारेकरम को भब में बनाए वागी हमारे बहमंतिरी जी है राजुशर्मा जी कुछ लिए बताएगी मेरा नाम डॉक्टर रोहित अगरवाल है अध्यक्षु मैं श्रीश शाम सिवा समिती पंजीकरत और इस रेजवारता का में मकसद ये है हम लोग कल यानिकी दिना 15 अक्टूबर मंगलवार के दिन बाबा शाम का भब्य महुसब करने जा रहे है ये महुसब जिगरमन पंचायत बवन में संपन होगा और इस महुसब में अपनी प्रस्तुदी देने जैपुर से हमारे बाबा शाम के प्रसिद गायक सेंजेपारिक जी बदा रहे है और साप में परविंदर पलक जी जो फतेयावाद हर्याना से आ रही है अपने भजनों की प्रस्तुदी देने के लिए और मैं समस महानगर वासियों से शेत्र वासियों से एक विनम्र अपील करूँगा कि बाबा शाम के इस उस सब में आप लोग सेह परिवार सेह मित्रों के साथ आए बाबा के भजनों का आनंद ले बाबा के भबे शेंगार का दर्शन करे हमारे बाबा शाम जो कल्यूक के देवता है हारे के साहरे है और समस जो लोगों को धार करने वाले हैं बाबा का आशिरवात प्राप करने से असीम शक्ति का अनुवफ हर प्राणी को यह हुआ हुआ है और ये और सबने सिंद्धि किया ति इस प्रोड़ाम को भब्ब्बनाने के लिए यह आपको अपना कारीपर है आपके द्वारा किया गया कारीकरम है धर्म का तरहार के इसकारीकरम को मतमें मेरे नाम लाजू शर्मा है मैं शाम सेवा सम्थिगा महमंत्री हूं और कल हमारा 15 अक्टूबर को विशाल और भब्वे आयोजन शाम बाबा किर्टन होने जा रहा है और इसी किर्टन में मैं समस्त महानागरवासी होते अपील करता हूं कि वो अधिक से अधिक संख्या में आए और बाबा कर दर्शन लाप राप्त कर ध्रम लाप कमाएं इस आयोजन के साथ ही हमने बंडारे का यायोमी किया है और जो सिंगर है हमारे गायत किलागार वो जैपुर से और फद्याबास से आ रहे हैं जो अपने सुंदर बजनों से बाबा को रिखाएंगे और इसमें आप सभी धरम प्रेमियों और शाम प्रेमियो संभीती परिवाद चाहता है कि आप आएं 15 अक्टूबर 2024 दिन मुरदवाद की जन्दा को सोचते हुए हमने तै किया है क्योंकि ये सामोहिक अपकास का दिन है मंगलवार सभी लोग बावा श्याम के दर्सन गन्ने जिगर मंच पंचायद वन पर अमंत्रित हैं समय साथ बे की विवस्ता है बोजन परशाद की विवस्ता है तो आप सभी महानगरवासिं से मैं निवेदन करना चाहूंगा कि आप अधिक से अधिक सिंधिया में आकर बाबा की उस्तर को भवे और विशाल मिनादें